हेलो स्टूडेंट्स, class tenth में area related to circle exercise twelve point two में क्वेश्चन नंबर फोर्थ लेंगे। बट जो बच्चे नए प्लीज़ बच्चों चैनल पे जाइए, आप सब्सक्राइब करिए। इस चैनल पे सेवनटीन हंड्रेड से ऊपर वीडियोस मैं अपलोड कर चुका हूँ। साइंस के जो चैप्टर फिजिक्स केमिस्ट्री आपको परेशान करता होगा ना, अब आज के बाद परेशान नहीं करेगा, जाओ विजिट तो करो। चलो स्टार्ट करते हैं। Question number fourth exercise twelve point two का बोल रहा है a chord of a circle of radius ten centimetre subtends a right angle at the centre. Okay, तो ध्यान से चेक करिए जरा, कोई सर्कल है, ठीक है बच्चों, कोई सर्कल है, ये रहा उसका सेंटर, ठीक है। और आपको क्या बोल रहा है, a chord of a circle of radius ten centimetre, यानी कि इस सर्कल का रेडियस टेन सेंटीमीटर है, इसका कोई कॉर्ड है। सुनो बच्चों, कॉर्ड क्या होता है, सर्कल का सेंटर सपोज है ये ओ, ठीक। कॉर्ड क्या होता है बच्चों, कॉर्ड एक ऐसा लाइन सेगमेंट होता है जो सर्कल के पैरीमीटर पे, सॉरी सर्कल की पैरीमीटर बोल रहा हूँ, सॉरी, सर्कल के किन्हीं भी दो पॉइंट को ऐड कर जोड़ता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका कॉर्ड। सपोज कोई कॉर्ड है ए बी, ठीक है बच्चों। अब ध्यान से चेक करिए, कह रहा है a chord of a circle of radius ten centimetre subtends a right angle. Right angle मतलब क्या होता है बच्चों, नाइंटी डिग्री। राइट एंगल मतलब क्या होता है, नाइंटी डिग्री, ठीक है। तो ये कॉर्ड जो है वो नाइंटी डिग्री बनाता है, कहाँ, subtend at the subtend a right angle at the centre, ठीक है बच्चों। जब भी ऐसा बोले कि कॉर्ड नाइंटी डिग्री बनाता है कहाँ, सेंटर पे, तो कैसे करेंगे, कॉर्ड पे ऐसा हाथ रखो, ऐसा कॉर्ड मैं यहाँ करके दिखाता हूँ, मेरा हाथ तो इतना लंबा है नहीं, है ना। देखो कैसे करोगे आप, ये सेंटर है और ये कॉर्ड है ए बी, ठीक है। तो आपको क्या करना है, कॉर्ड पे हाथ रखना है और ऐसे अंदर ले जाना है, ऐसे, ठीक। तो जब ऐसा अंदर ले जाओगे तो ये जो एंगल बनेगा ये नाइन्टी होगा, ठीक है। तो यहाँ पर कॉर्ड ने सेंटर पे कितना एंगल बनाया, कॉर्ड ने कॉर्ड पे कॉर्ड के एंड्स पे हाथ रखो और ऐसे अंदर ले जाओ, ठीक है। तो कॉर्ड ने कितना एंगल बनाया यहाँ, नाइन्टी डिग्री। ये इस क्वेश्चन का मतलब है बच्चों, ठीक है। अब ध्यान से चेक करिए, इन्होंने क्वेश्चन आपसे पूछा है कि find the area of the minor segment. Minor segment कहाँ है बच्चों, सेगमेंट को कौन बनाता है, याद है आपको? सेगमेंट को कौन बनाता है, सेगमेंट को कॉर्ड और आर्क बनाता है। तो ये है आपका, ये ब्लू पेन से जो मैं कर रहा हूँ, ये है क्या आपका, ये है minor segment, ठीक है बच्चों, ये है आपका माइनर minor segment. अगर आप चाहें तो इस पॉइंट को कोई नाम दे दें, सपोज एम, तो minor segment क्या हो जाएगा, A M B A, A M B A, ठीक है। कैसे नाम पड़ेगा, ए एम बी ए, जहां से चले हो वहीं पे वापस आ जाओ, A M B A minor segment है। और area of major sector, sector को कौन बनाता है बच्चों, सेक्टर को दो रेडियस एक आर्क बनाता है। तो ध्यान से चेक करिए, दो रेडियस और एक आर्क ये, ठीक। और ध्यान से चेक करिए, ये दो रेडियस और ये आर्क, तो दो सेक्टर है आपके पास। एक सेक्टर है ओ ए एम बी, ध्यान से चेक करिएगा, sector O A M B, O A M B, ये बच्चों कौन सा सेक्टर है, ओ ए एम बी, ये आपका minor sector. ये क्या है आपका ओ ए एम बी, ये है आपका minor sector, ठीक है बच्चों। और major sector कौन सा है, मेजर है आपका, यहाँ कोई नाम दे दीजिए आप, ठीक है, A P B O A, तो ये वाला जो है डॉट डॉट वाला, ठीक है, ये डॉट डॉट वाला रीजन जो दिख रहा है आपको बच्चों, ये क्या है आपका major sector है, ठीक है। तो ये हो गया आपके पास क्या, major sector. और आपको एरिया किसका निकालना है, major sector का। तो सबसे पहले मैं पार्ट टू को सॉल्व कर रहा हूं बच्चों, solution part two, area of major sector. Major sector, sector का एरिया का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, theta upon three sixty into pi r square, जहां पर आर क्या होता है, रेडियस। अब थीटा क्या है, अब यहां देखिए समस्या का विषय है, थीटा किसके किसके बीच में ले आता है, रेडियस के बीच में। तो ध्यान से चेक करो, ये जो major sector है इसके रेडियस ये और ये, यानी कि ये वाला एंगल आपको लेना है, कितना है ये वाला एंगल, ठीक है। तो ये एंगल कितना हो जाएगा, ये अगर नाइन्टी है और टोटल कितना है थ्री सिक्सटी, ये टोटल कितना होता है थ्री सिक्सटी, थ्री सिक्सटी में से नाइन्टी माइनस करो कितना आएगा टू हंड्रेड सेवेंटी। तो ये एंगल आपको लेना है थीटा के यहाँ पर कितना टू हंड्रेड सेवेंटी। तो थीटा की वैल्यू हमने ली two hundred seventy upon three hundred sixty into pi की वैल्यू इस बार बच्चों उन्होंने बोली थ्री पॉइंट वन फोर लेनी है, ठीक है। तो पाई की value three point one four हमको लेनी है, पाई की वैल्यू ले ली और आर स्क्वायर, रेडियस कितना है बच्चों टेन है, तो टेन इंटू टेन, सही है। इसको हमें सॉल्व करना है, ये जीरो से जीरो चला गया बच्चों, टेन टेन ज़ा कितना होता है हंड्रेड, ठीक है। और यहाँ से पॉइंट हटाओगे तो नीचे दो जीरो आ जाएंगे, यानी कि हंड्रेड आ जाएगा और हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल हो जाएगा। Three one four into twenty seven upon thirty six बचेगा, इसको कैंसिल करते हैं, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, और ये शायद टू से कैंसिल होगा तो टू टू ज़ा फोर और टू फिफ्टीन ज़ा थर्टी वन जाएगा, टू सेवन ज़ा, ठीक है बच्चों, ये हो गया। तो टू वन ज़ा टू और थ्री को कैंसिल करोगे तो वन पॉइंट फाइव आएगा, two into one point five three होता है ना, तो आप आपका आंसर आ जाएगा one point five into one hundred fifty seven centimetre square, ठीक है। This is the area of what, major sector. इसको हम और सॉल्व कर लेते हैं बच्चों, ठीक है। तो one five seven into one point five, ठीक है, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, थ्री फाइव फाइव जा twenty five plus three twenty eight, two five one जा five plus two seven into one five one seven जा सेवन, वन फाइव जा फाइव, वन वन जा वन। ओके बच्चों, तो ये आ गया आपके पास five seven plus seven fourteen plus one fifteen, one जाएगा यहाँ eight, eight plus five thirteen, one. Calculation तो कर लोगे ना आप, two three three sorry two three five five और एक नंबर के बाद पॉइंट लगेगा, तो two hundred two hundred thirty five point five centimetre square is the area of what, area of major sector. तो इसका आंसर कितना आ गया two hundred thirty five point five centimetre square. ये तो पार्ट टू हो गया। अब पार्ट टू में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है बच्चों, ठीक है। पार्ट वन हमें करना है, बिल्कुल सही आंसर है हमारा। अब पार्ट वन हम करते हैं, तो पार्ट वन में आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, इतना पहले कर लीजिए, इतना कर लीजिए, फिर मैं आपको बताता हूँ पार्ट वन कर लीजिए इतना। चलो अब पार्ट वन करते हैं बच्चों। देखिए पार्ट वन में ध्यान से आपको चेक करना है, आपको ये minor segment A M B A, A M B A का एरिया निकालना है, ठीक है बच्चों। तो कैसे निकालते हैं, हमने आपको बताया था सेगमेंट का एरिया कैसे निकलेगा। ध्यान से चेक करिए, ये पूरा जो सेक्टर है छोटा वाला, इसमें से हम किसको माइनस कर देंगे, ट्रायंगल को, ठीक है। ध्यान से चेक करिए, इस पूरे एरिया में से हम ट्रायंगल अगर हटा दें तो किसका एरिया आ जाएगा, सेगमेंट का, सही है। यानी कि अगर हम आपसे बोलें कि एरिया ऑफ, ये हम पार्ट वन का सॉल्यूशन कर रहे हैं, area of minor minor segment, और minor segment का तो नाम भी दिया हुआ है आपने क्या, A M B A, A M B A, A M B A, okay, A M B A. तो इसका एरिया कैसे निकलेगा बच्चों, area of minor sector, minor sector कौन है, ए, अभी हमने आपको बताया था ओ ए एम बी ए, यानी कि एरिया ऑफ ओ, नाम भी लिख देते हैं, area of what, area of minor sector, minor sector O A M B O, O A M B O minus, जगह नहीं आप आगे लिखोगे, minus area of triangle A O B, A O B, ठीक है बच्चों। इस पूरे में से ए ओ बी को हटा दीजिए तो आपका क्या आ जाएगा, minor segment. अब ध्यान दें, इसको इक्वेशन वन हम बना लेते हैं, ठीक है। अब सबसे पहले हम एरिया ऑफ minor sector निकालेंगे, फिर एरिया ऑफ ट्रायंगल निकालेंगे, और सेक्टर में से ट्रायंगल माइनस कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। तो area of minor sector O A M B O, O A M B O. अब बताओ सेक्टर का एरिया कैसे निकलता है बच्चों, theta upon three sixty, theta upon three sixty into pi r square. और थीटा इस बार कितना लोगे बच्चों, ये इस सेक्टर को देखिए, इसको, इसका थीटा कितना है नाइन्टी, तो थीटा कितना लेंगे ninety upon three sixty into pi की value three point one four लेनी है, इंटू are का स्क्वायर, are कितना है बच्चों टेन, टेन का स्क्वायर कितना होता है हंड्रेड। और फिर से वही काम, यहाँ से हटाएंगे तो यहाँ आ जाएगा हंड्रेड, हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल हो गया, जीरो से जीरो, नाइन the nine four the, तो यहाँ से आ गया आपके पास क्या बच्चों three one four upon four, ठीक है। इसको हम सॉल्व करते हैं, टू टू ज़ा टू फिफ्टीन ज़ा थर्टी, वन जाएगा, टू सेवन ज़ा, और इसको हम टू से डिवाइड लगाते हैं, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, वन जाएगा यहाँ पर, और टू एट ज़ा सिक्सटीन, ठीक है बच्चों। आ, तो ये कितना हो जाएगा seventy eight point five, okay. तो seventy eight point five centimetre square is the area of what, area of this minor sector. कितना आ गया ये seventy eight point five centimetre square आ गया, ध्यान रखिएगा। अब area of triangle A O B निकालेंगे, ठीक है। चलो इतना कर लो पहले। अब ध्यान से चेक करिएगा बच्चों, area of triangle A O B कैसे निकालोगे, Area of triangle बहुत ईजी, बहुत ईजी। जो हमने एग्जांपल किया था ना शुरुआत में, वैसा नहीं है ये, ट्रिग्नोमेट्री कुछ नहीं लगाना है यहाँ। देखिए ये नाइन्टी है और जब ये नाइन्टी है तो ये क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा बताइए। हम्म तो ये बेस और ये परपेंडिकुलर। अरे ये राइट एंगल ट्रायंगल है यार, इसको मैं बाहर निकाल के दिखाऊं, ये देखो ये ओ है, यहाँ नाइन्टी है, ये ए है और ये क्या है, बी है, और ये ओ ए, ओ ए क्या है, रेडियस है, टेन है, और ओ बी भी क्या है, रेडियस है, यानी कि टेन है। तो half into base into height लगा सकते हो क्योंकि ये राइट एंगल ट्रायंगल है बच्चों, बेस इंटू हाइट। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल यहाँ फॉर्मूला लगेगा half into base into height, base क्या है O A into height, height क्या है ओ बी। हाइट हमेशा परपेंडिकुलर होती है ना बेस पे, देखो बेस पे हाइट क्या होती है, परपेंडिकुलर है। तो हाफ इंटू बेस, बेस क्या है ओ ए यानी कि ten into O B, O B क्या है टेन, बस सॉल्व कर लीजिए, टू फाइव ये आ गया कितना फिफ्टी सेंटीमीटर स्क्वायर। सही बच्चों, तो area of triangle A O B कितना आ गया फिफ्टी सेंटीमीटर स्क्वायर। अब बस कुछ नहीं करना है, हमें इस सेक्टर में से ट्रायंगल का एरिया माइनस कर देना है, हमको minor segment का एरिया मिल जाएगा। तो क्या करेंगे हम, सेवेंटी एट पॉइंट फाइव में से माइनस करना है किसको, फिफ्टी को, then you will get what, you will get, यहाँ सॉल्व कर लेते हैं हम लोग, seventy eight point five minus fifty, तो फिफ्टी को ऐसे माइनस करेंगे, यहाँ फिफ्टी पॉइंट जीरो लिख देंगे, यहाँ आएगा five eight minus zero eight seven minus five two, twenty eight point five centimetre square. तो पार्ट वन का आंसर बच्चों, minor segment का एरिया कितना आएगा, twenty eight point five centimetre square. Okay कर लीजिए बच्चों इसको।